हेलो एवरीवन, नमस्ते। सो गाइस, आज यहाँ पे जो रीडिंग मैं करने जा रही हूँ उसका टॉपिक है will you get married or not. तो आज इस रीडिंग में मैं ये एक्सप्लेन करने जा रही हूँ आप लोगों को कि क्या आपकी शादी होएगी, हाँ या ना, और अगर हाँ होने जा रही है तो वो बंदा या वो बंदी मीन्स आपके होने वाले हस्बैंड या फिर आपके होने वाली वाइफ जो है वो कौन होंगे, कैसे होंगे। तो इस टॉपिक के ऊपर आज हम लोग एक डिटेल रीडिंग करने जा रहे हैं। तो ये जो रीडिंग है गाइस ये Timeless है, general reading है और ये फॉर बोथ मेल्स और फीमेल्स हर किसी के लिए है। और आपके सामने आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो मैंने दो पाइल ऑलरेडी सिलेक्ट कर लिए हैं according to your birth dates. तो आप लोगों को क्या करना है, अपने अपने बर्थ डेट्स के अकॉर्डिंग पाइल का सिलेक्शन करना पड़ेगा। जिन लोगों का भी बर्थ डेट वन से लेकर फिफ्टीन के अंदर आता है वो लोग पाइल नंबर वन हो, एंड जो लोगों का भी बर्थ डेट सिक्सटीन से लेकर थर्टी वन के अंदर आता है वो लोग पाइल नंबर टू हैं। और गाइस रीडिंग शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहूँगी कि मेरे जितने भी रीडिंग्स होते हैं ना सारे Timeless होते हैं और general reading होते हैं। तो आप लोगों को जो भी इशू हो अपने लाइफ में उसके रिगार्डिंग आपको सिर्फ क्या करना है उसका सोल्यूशन जानने के लिए मेरे चैनल में आपको जाना है, वहाँ पे प्लेलिस्ट में आप लोग जाओ और वहाँ पे एक वीडियो सिलेक्ट करो जो भी आपका इशू हो रहा है उसके रिगार्डिंग, एंड उससे स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो गाइस आपको उसके बाद आपका सोल्यूशन पूरी तरीके से मिल जाएगा, ठीक है। और गाइस आप लोग सब्सक्राइब करते रहो ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा और मैं भी ढेर सारे न्यू न्यू टॉपिक्स के ऊपर रीडिंग्स करूंगी आप लोगों के लिए, just to help you all, ठीक है। तो गाइस अभी हम रीडिंग शुरू करते हैं पाइल नंबर वन से और जानते हैं कि उनकी नियति में क्या लिखा हुआ है, क्या उनकी शादी होगी या नहीं, हाँ या ना। अगर होती है तो उनका होने वाला हस्बैंड या फिर उनका होने वाला वाइफ जो रहेंगे वो कौन होंगे, कैसे होंगे। सो पाइल नंबर वन आप लोग देख पा रहे हो, मैंने आप लोगों के लिए पहले ही एक कार्ड सिलेक्ट कर लिए है, वो है स्ट्रेंथ का कार्ड अपराइट पोजीशन में, और उसके साथ कुछ एक्स्ट्रा कार्ड्स भी यहाँ पे मैंने रखे हुए हैं ताकि पहले हम उस सवाल का उत्तर जान पाए जो कि है will you get married or not, yes और नो। उसके बाद हम लोग ये जानेंगे कि अगर हाँ है तो वो बंदा या वो बंदी जिनके साथ आपका घर बसने वाला है वो कौन होंगे, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे जो स्ट्रेंथ का कार्ड अपराइट पोजीशन में आया हुआ है वो दर्शा रहा है गाइस कि आपका फ्यूचर में शादी तो लिखी है, मीन्स अगर आप चाहोगे तभी जाके आपकी शादी होगी। पाइल नंबर वन मीन्स यहाँ पे डिवाइन आपको एक मतलब अपॉर्चुनिटी कह लो या फिर एक रेस्पॉन्सिबिलिटी कह लो, वो आपके ऊपर दे रही है कि अगर आप खुद चाहते हो शादी करना तभी जाके आपकी शादी होगी, और अगर आप नहीं चाहते हो शादी करना तो आपकी शादी नहीं होगी। तो यहाँ पे डिवाइन खुद डिसाइड नहीं कर रही है आप लोगों के लिए, वो बोल रही है कि आप खुद डिसाइड करो अपना लाइफ कि आप शादी करना चाहते हो या नहीं। अगर चाहोगे तो आपकी शादी होगी, अगर आप नहीं चाहोगे तो आपकी शादी नहीं होगी। उस हिसाब से यहाँ पे आपका जो सिचुएशन है उसे मैं देख पा रही हूँ गाइस, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आपके सामने आप देख पा रहे हो एक नो का कार्ड भी आया हुआ है। तो अगर आप नहीं चाहते हो शादी करना तो आपकी शादी नहीं होगी। लेकिन स्ट्रेंथ का कार्ड अपराइट पोजीशन में आया है, सोलमेट का कार्ड भी आया हुआ है, यूनियन एंड पार्टनरशिप का कार्ड आया है एंड ड्रीम्स का कार्ड आया हुआ है। तो अगर आप दिल से चाहते हो कि आप शादी करना चाहते हो किसी के साथ तो आपकी शादी ज़रूर होगी। और यहाँ पे आपकी शादी जिनके साथ होएगी वो आपके सोलमेट होंगे, एक ट्रू लव। तो ये आप समझ लो कि यहाँ पे जो सवाल है, आज का टॉपिक है will you get married और नॉट, तो इसका उत्तर है पाइल नंबर वन के लिए बोथ येस एंड नो। इस सवाल का उत्तर दोनों तरफा ही है, लेकिन डिसाइड आपको खुद करना है। अपने लाइफ का डिसीजन अपने हाथों में लो। अगर आपको शादी करने का मन करेगा तो बस दिल से मैनिफेस्ट करो, डिवाइन के सामने बताओ that you really want to get married, तो डिवाइन आपको आपका सोलमेट के साथ आपका जो ये लव कनेक्शन है, यूनियन है और पार्टनरशिप कह लो, उससे वो एक नई दिशा दिखाएगी। आपका मिलन हो जाएगा उनके साथ, आपके सोलमेट के साथ। Surprisingly, surprisingly you will meet your life partner if you want to get married then. अगर आप शादी करना चाहते हो तभी जाके आपकी मुलाकात आपके सोलमेट के साथ होएगी। अगर नहीं चाहते हो तो आप कभी भी उनसे नहीं मिलोगे आपके सोलमेट से। और एक चीज़ यहाँ पे है कि शायद आप लोगों में से किसी का पास्ट में कुछ हार्ट ब्रेक हुआ था या फिर अगर आपके मन में ऐसा कुछ डर रहता है कि शादियाँ टिकती नहीं है, रिश्ते टिकते नहीं हैं, इसीलिए आप शादी नहीं करना चाहते, वो मत सोचो गाइस, ठीक है। अगर आप एक चांस लेना चाहते हो तो आप डिवाइन के सामने सिंपली जस्ट से कि पहले आप मुझे मेरे सोलमेट से मिला दो and after that I I will decide that I want marry और नॉट, तो भी आप आपके सोलमेट से मिल पाओगे। एंड उसके बाद आप डिसाइड करना कि आपको शादी करना है या नहीं करना है, ठीक है। लेकिन अगर आप शादी करने के लिए हाँ बोलते हो तो आपका होने वाला हस्बैंड या फिर आपका होने वाला वाइफ के साथ आपका जो कनेक्शन रहेगा वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एंड केयरिंग साइड से रहेगा, जहाँ पे कि you both will take care each other. आप उनका ख्याल रखोगे, वो आपका ख्याल रखेंगे, जैसे कि बेटर हाफ्स होते हैं, उस तरह से मैं देख पा रही हूँ। आप उन्हें संभाल रहे हो, वो आपको संभाल रहे हैं, ठीक है। सो Pile नंबर वन, आप यहाँ पे सामने देख पा रहे हो मैंने कुछ एक्स्ट्रा कार्ड्स निकाल लिए हैं और थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड भी आया हुआ है अपराइट पोजीशन में। तो अभी मैं उन लोगों के लिए ये चीज़ बोलना चाहूँगी कि जो लोग शादी करना चाहते हो अपने लाइफ में, उनका लाइफ पार्टनर कैसा होगा या कैसी होगी वो बताने जा रही हूँ। और गाइस, जिन लोगों को, जिन लोगों ने ये पहले ही डिसाइड कर ला, कर लिया है कि उनको शादी करना ही नहीं है, तो वो लोग यहाँ पे स्टॉप कर सकते हो। आप लोगों को ये बात आ, सुनने की ज़रूरत नहीं है कि आपका लाइफ पार्टनर कौन है या आ, कौन होंगे, ठीक है। तो पहली बात, आपका होने वाले हस्बैंड या फिर आपकी होने वाले वाइफ जो है वो एयर साइन के हो सकते हैं, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस हो सकते हैं, ठीक है। नेचर वाइज अगर मैं उन्हें डिस्क्राइब करने जाऊँ तो थोड़े इमोशनल काइंड ऑफ पर्सन मैं उन्हें देख पा रही हूँ। बहुत जल्दी अ, अपना अम, जो कॉन्फिडेंस जो है वो खो बैठते हैं, मीन्स इतनी ज़्यादा वो इमोशनली मैच्योर नहीं होंगे जब आपकी मुलाकात उनसे पहली दफ़ा होगी। वो कोई ना कोई ट्रॉमा कह लो या परेशानी कह लो या कोई दुख या तकलीफ से वो गुजर रहे होंगे, एक ट्रांसफॉर्मेशन से वो गुजर रहे होंगे जब आपकी मुलाकात उनसे पहली दफ़ा होगी गाइस। ये मुझे यहाँ पे स्ट्रांगली दिख रहा है। उनका किसी के साथ आर्गुमेंट हुआ होगा या उनका जॉब गया होगा, फाइनेंस में कोई आ, मतलब लॉस हुआ होगा या फिर खुद की फैमिली को उन्होंने खुद छोड़ा होगा, उस दौरान आप उनके लाइफ में आ जाओगे just to help your soulmate. आप उनकी हेल्प कर रहे हो, वो आपकी हेल्प कर रहे हैं। मैंने पहले ही बोला था ना कि अगर आप शादी करना चाहते हो तो आपका बंदा या बंदी के साथ आपका कनेक्शन उस साइड से रहेगा जहाँ पे कि आप उन्हें संभाल रहे हो, वो आपको संभाल रहे हैं, उस हिसाब से।
ठीक है? और फीचर्स आप देख पा रहे हो, इनोसेंट फेस रहेगा, हो सकता है कि वो आपसे एज में छोटे हों, फिजिकली अट्रैक्टिव रहेंगे, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत रहेंगे, चाहे वो लीन हो या फिर चर्बी हो, लेकिन अट्रैक्टिव दिखते होंगे, ठीक है। और इन्हें आप नहीं जानते, ये एक स्ट्रेंजर है। सडन आप उनसे मिलोगे, अनएक्सपेक्टेड वे में आप उनसे मिलोगे, टकरा जाओगे कहीं ना कहीं। एंड आफ्टर that पहली नज़र में वो अट्रैक्शन आ जाएगा एक दूसरे के प्रति। आइदर आप उनकी हेल्प कर रहे हो या फिर वो आपकी हेल्प कर रहे हैं। आपका होने वाला हस्बैंड या फिर आपके होने वाले वाइफ जो है वो प्रैक्टिकल एंड लॉजिकल साइड से है। ये सच है कि वो परेशानी को टैकल नहीं कर पाते हैं, कैसे संभालना है वो नहीं जान पाते हैं, कैसे मैनेज करना है वो नहीं जान पाते हैं, लेकिन फिर भी उनका एक स्ट्रॉन्ग साइड है। वो कोशिश करते हैं खुद को संभालने की, भले ही वो संभाल पाए ना पाए, अकेले में रोए, लेकिन वो ट्राई ज़रूर करते हैं, हार नहीं मानते हैं। हाँ, कभी कभार चिड़चिड़े हो जाते हैं, गुस्सा ज़रूर हो जाते हैं, थोड़े पॉजिटिव साइड से है, उनके लिए प्यार बहुत मायने रखता है। वो आपको किसी दूसरे या तीसरे के साथ नहीं देख सकते, इमेजिन भी नहीं कर सकते, that much वो आपसे प्यार कर बैठेंगे। And and at the same time आप दोनों के बीच में एक सेक्सुअल इंटरेस्ट कह लो, लस्टी वाइब्स भी है, जो कि आप दोनों को बहुत ज़्यादा खींचेगा एक दूसरे के प्रति, अलग नहीं रह पाओगे आफ्टर योर फर्स्ट मीटिंग। और एक चीज़ है दैट आपका पर्सन थोड़ा एडवेंचरस है, मीन्स जब वो थोड़ा मतलब खुश रहते हैं एट द टाइम, उन्हें अच्छा लगता है अपने फ्रेंड्स के साथ समय व्यतीत करना, कैंपिंग ट्रिप्स पे जाना, या फिर सिंपली कहीं पिज़्ज़ा खा लिया, बर्गर खा लिया साथ में फ्रेंड्स के बीच में रह के, मतलब थोड़ा बहुत टाइम वो अपने फ्रेंड्स को देते हैं, फैमिलीज़ को देते हैं जब वो खुश रहते हैं। अदरवाइज़ ये इंसान काम में, स्टडीज़ में डूब के रहते हैं, ठीक है। तो गाइस इस तरह का होने जा रहे हैं आपके होने वाले हस्बैंड या फिर आपकी होने वाली वाइफ, पाइल नंबर वन। अगर आप शादी करना चाहते हो तो, अगर आप शादी नहीं करना चाहते हो तो आपको तो ये <laughs> जाने की ज़रूरत ही नहीं है कि आपकी शादी किन के साथ हो रही है, वो इंसान कौन है। फिर भी अगर आप सुनना चाहते हो इस रीडिंग को तो स्टार्टिंग से एंडिंग तक आप सुन सकते हो, जस्ट फॉर फन पर्पस, ठीक है। सो पाइल नंबर वन ये था रीडिंग आप लोगों के लिए। तो अगर आप लोगों को मेरी जो रीडिंग्स होते हैं वो रेजोनेट करते हैं या फिर आप लोगों को सुनना ही अच्छा लगता है गाइस, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो, शेयर भी कर सकते हो अपने फैमिली फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ। तो सपोर्ट दिखाओ गाइस, ताकि मैं भी मोटिवेटेड फील करूँगी और ढेर सारी न्यू न्यू टॉपिक्स आप लोगों के लिए लेके आ पाऊँगी, ठीक है। सो थैंक यू, नमस्ते।
So pile number two, नमस्ते एवरीवन। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो मैंने एक कार्ड ऑलरेडी सिलेक्ट कर लिया है, द हाई प्रीस्टेस का कार्ड है रिवर्स में, ठीक है, और उसके साथ कुछ एक्स्ट्रा कार्ड्स भी आपके सामने मैंने रखे हुए हैं। तो पहले हम इस सवाल का जवाब जानते हैं आप लोगों के लिए पाइल नंबर टू कि will you get married और नॉट, आपकी शादी होएगी या नहीं, हाँ या ना, पहले वो जानते हैं एंड उसके बाद हम लोग ये जानेंगे अगर हाँ है तो आपके होने वाले हस्बैंड या फिर आपके होने वाले वाइफ जो है वो कौन होंगे, ठीक है। तो पहले सवाल का उत्तर, will you get married और not, yes और no. So guys pile number two, it's a big fat yes for you guys, ठीक है, कि हाँ आपकी शादी ज़रूर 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 होगी, चाहे आप चाहो या ना चाहो, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि पहली बात तो आपके माइंड में बहुत सारी चीज़ें चलती रहती है, ना चाहते हुए भी आप कई सारी चीज़ों को इमेजिन करना शुरू कर देते हो कि मतलब सपोज फैमिली में बातचीत चल रही है शादी वाली ये सब चीज़ों के बारे में, आप खुद ही अपने मन में ये चीज़ बिठा लोगे कि ओ my God शादी शादी तो बर्बादी का पहला कारण होता है, शादी करने से इंसान का इंडिपेंडेंस जो है वो खो जाता है, इंसान शादी करता ही क्यों है, लाइक that, ठीक है, इतनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी, आप मतलब इतने सारी चीज़ों को अपने माइंड में सोचना शुरू कर देते हो ना, एंड उसके बाद आपको खुद ही पता नहीं चलता है कि आपके लिए क्या सही है, आपके लिए क्या गलत है। And you and you guys really want clarity कि आपके लाइफ में क्या होने वाला है। आप जानना चाहते हो कि आप एक ऐसे इंसान हो ना कि आप चाहते हो कि दूसरे आपको गाइड करे in the sense yes और नो के तहत, मीन्स आप चाहते हो कि सामने वाला आपको पूरा ही बता दे कि आपको क्या करना चाहिए, आप खुद डिसाइड नहीं कर पाते हो पाइल नंबर टू, ठीक है। एंड आपको क्लैरिटी चाहिए, हाँ ना बता दो बस, इस तरह से आपका माइंडसेट है। तो आप लोग जान लो पाइल नंबर टू कि हाँ आपकी शादी होगी, चाहे आप चाहो या नहीं चाहो। यहाँ पे आप देख पा रहे हो ना कोर्ट marriage का कार्ड भी आया हुआ है और ज़्यादातर चांसेस है कि आपकी शादी कोर्ट में हो सकती है, ज़्यादातर चांसेस लाइक एटी परसेंट चांसेस मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, और ट्वेंटी परसेंट चांसेस है कि हो सकता है कि टेम्पल में आपकी शादी हो। और आपका जो कनेक्शन रहेगा आपके लाइफ पार्टनर के साथ वो एक fairy tale kind of connection रहेगा। मीन्स पहले तो आप शादी से भागते हो, प्यार से भागते हो, लेकिन at the end of your love story, love story मैं इसीलिए बोल रही हूँ क्योंकि आप love marriage करने वाले हो। बहुत ज़्यादा चांसेस है आपके लिए कि आप love marriage ही करोगे। अरेंज marriage का वाइब्स मुझे नहीं आ रहा है Pile नंबर टू। फिर भी अगर आप चाहते हो अरेंज marriage करना, आपका माइंडसेट ही है कि मुझे अरेंज marriage करनी है, तो आप कर सकते हो, it's up to you, ठीक है, क्योंकि general reading होता है। तो यहाँ पे एक चीज़ है कि आपके अंदर का जो अच्छाई है, काइंडनेस है, वही आपकी ब्यूटी है। आपका जो इनर स्ट्रेंथ है वही आपके सक्सेस का रास्ता बनेगा। कभी खुद को हारा हुआ मत सोचना गाइस, क्योंकि आप एक ऐसे पर्सन हो जो बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग वाइब्स में रहते हैं, अपने फीलिंग्स को दबा के रखते हैं। क्या चाहते हो आप वो आप हाइड कर देते हो। हाइड करना सही नहीं है गाइस। जो आपके लिए सही फील हो रहा है आपको, वो चीज़ आप बोलो दूसरों को, ठीक है। और एक चीज़ यहाँ पे है दैट uh, ये तो तय है कि आपकी शादी होने जा रही है, तो जिनके साथ आपकी शादी होगी उनके साथ आपका एक स्ट्रॉन्ग इमोशनल कनेक्शन जुड़ जाएगा। ज़्यादातर क्या होता है ना, आ, मतलब कपल्स के बीच में अट्रैक्शन जो है वो कोर फैक्टर रहता है, लेकिन Pile नंबर टू मुझे यहाँ पे फील हो रहा है कि आपके एंड आपके होने वाले स्पाउस के बीच में जो कोर फैक्टर रहेगा वो है love, ठीक है, जहाँ पे कि आप खुद को भुला के उनसे प्यार करने की आ, मतलब आप कर बैठोगे, ठीक है। I know आपके मन में एक चीज़ चलता है कि प्यार गलती है, जो कि सही नहीं है। आप ये चीज़ खुद मान लोगे जब आपको प्यार हो जाएगा किसी से, at the time you will know the real value of love. उस टाइम पे आप खुद बोलोगे कि प्यार से ज़्यादा खूबसूरत चीज़ uh, इस दुनिया में शायद और कुछ भी नहीं है। आप खुद को भुला के किससे प्यार करने वाले हो? अगर आपको आपका लाइफ पार्टनर नहीं मिला है तो आप ये जान लो कि टूट के प्यार करोगे आप उससे। सो Pile नंबर टू, यहाँ पे आप देख पा रहे हो मैंने फाइव ऑफ कप्स का कार्ड जो है वो आप लोगों के लिए सिलेक्ट करा है, जो कि रिवर्स में आया हुआ है, और उसके साथ कुछ एक्स्ट्रा कार्ड्स भी मैंने यहाँ पे आपके सामने रखे हुए हैं, जो कि ये बताने जा रहा है कि आपकी शादी जो है वो किन के साथ होने जा रही है, आपके होने वाले हस्बैंड या फिर आपके होने वाले वाइफ जो है वो कौन होंगे, कैसे होंगे, ठीक है। सो गाइस, पहली बात, आपका होने वाला स्पाउस का जो ज़ोडिएक साइन रहेगा वो वाटर साइन का होगा, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस। आप दोनों लगभग सिमिलर मुझे दिख रहे हो। आप जितने इमोशनल हो उतने इमोशन आपका लाइफ पार्टनर भी होंगे।
आप दूसरों के इमोशंस की कदर करते हो, आपका होने वाला लाइफ पार्टनर भी दूसरों के इमोशंस को कदर करेंगे। ज़्यादातर क्या होता है ना, ऑपोजिट अट्रैक्ट्स होता है रिलेशनशिप में, लेकिन आपके केस में मुझे दिख रहा है कि सिमिलैरिटी अट्रैक्ट्स कर रहा है एक दूसरे को। आपका नेचर जैसा है वैसा ही नेचर आपका लाइफ पार्टनर का रहेगा। यहाँ पे मुझे ट्विन फ्लेम कनेक्शन फील हो रहा है, पास्ट लाइफ कनेक्शन फील हो रहा है आप दोनों के बीच में, इसीलिए आप दोनों एक दूसरे का बेटर हाफ हो। आपका नेचर उनका नेचर लगभग सिमिलर रहेगा, लगभग। और एक चीज़ है कि जब आपकी मुलाकात आपके लाइफ पार्टनर के साथ होएगी, उस दौरान वो अपनी लाइफ में कोई एक फेज कह लो, उसे एंड करके एक न्यू फेज में एंटर कर रहे होंगे। मीन्स अपने पास्ट को छोड़ के आगे बढ़ रहे होंगे। उनका पास्ट कुछ भी हो सकता है, फैमिली इशू हो सकता है, या फिर फाइनेंस से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर अगर आपका लाइफ पार्टनर का पास्ट में किसी के साथ उनका कोई रिश्ता था तो वो भी टूटने के बाद ही जाके आपका मुलाकात आपके लाइफ पार्टनर के साथ होगा, ये तय है। एंड जब आप उनसे मिलोगे उस दौरान वो सिंगल होंगे। फीचर्स अगर मैं बताने जाऊं तो डीप डार्क ब्लैक कलर की आंखें होंगी आपके होने वाले स्पाउस का, बहुत ही खूबसूरत होंगे, दिखने में अट्रैक्टिव आपको फील होगा, थोड़ा सीरियस लुक हो सकता है उनका, पैशनेट इंसान है, उनके लिए उनका करियर लाइफ बहुत मैटर करता है। जिंदगी जीने की चाह जिसे बोलते हैं ना, हर एक दिन को आखिरी दिन समझ के जीना, उस तरह का उनको अपने लाइफ में जीने का पसंद है। इंडिपेंडेंट पर्सन रहेंगे, फॉर्मल ड्रेसेस ज़्यादातर कैरी करना उन्हें पसंद है। हो सकता है कि उनका कोई ऐसा जॉब होगा या फिर उस टाइम पे वो कहीं पे पढ़ाई कर रहे होंगे, बिकॉज ऑफ दैट रीज़न उन्हें एक यूनिफॉर्म कैरी करना पड़ता होगा। और मैच्योर होंगे, आपसे एज में बड़े हो सकते हैं या फिर mind wise, emotionally mature wise वो आपसे ज़्यादा मैच्योर हो सकते हैं, ठीक है। और हो सकता है कि वो uh, उनकी फैमिली में एल्डर, uh, मतलब घर में सबसे बड़े बेटे या सबसे बड़ी बेटी हो सकते हैं, या फिर एक लौता संतान हो सकते हैं uh, उनके पेरेंट्स का, ठीक है। सो गाइस, यही वो इंसान है जिनके साथ आपका घर बसने वाला है। तो गाइस ये था रीडिंग आप लोगों के लिए। तो अगर आप लोगों को मेरे जो रीडिंग्स होते हैं वो रेजोनेट करते हैं या फिर आप लोगों को सुनना ही अच्छा लगता है गाइस, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो, शेयर भी कर सकते हो अपने फैमिली फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ। तो गाइस सपोर्ट दिखाओ और मेरे ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहेगी। So take care and be safe guys, love you all, thank you, bye.